तो नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे नीरज तंवर के बारे में। दोस्तों, आपको पता है कि 15 मार्च को नीरज तंवर की मौत हो गई थी और जो मौत की वजह थी कि नीरज तंवर ने जहर खा लिया था, लेकिन इसके पीछे कारण क्या था वो मैं आपको आज इस वीडियो में बताऊंगा। और दोस्तों, साथ ही मैं आपको नीरज तंवर के बारे में कुछ ऐसी बातें बताऊंगा जो कि शायद आपको नहीं पता होगी। तो दोस्तों, सबसे पहले हम बात करते हैं नीरज तंवर के जन्म के बारे में और मौत के बारे में। दोस्तों, 7 जुलाई 1990 को नीरज तंवर का जन्म हुआ था दिल्ली के एक Fathepur गांव में। और दोस्तों, आपको पता है कि 15 मार्च को उनकी मृत्यु हो गई थी। 15 मार्च 2020 को उनकी मृत्यु हो गई थी। इसके बाद दोस्तों हम बात करते हैं कि नीरज तंवर का रियल नेम क्या है। नीरज तंवर का रियल नेम Neeraj papsu है या फिर नीरज तंवर है। तो दोस्तों, मैं आपको बता दूं, नीरज तंवर का रियल नेम है नीरज तंवर। लेकिन दोस्तों, नीरज तंवर जो अपने नाम के पीछे पेप्सू लगाते थे वो इसलिए लगाते थे कि दोस्तों वो एक संगठन से जुड़े हुए थे और जिसका नाम था Patiala East Punjab State Union, जिसको शॉर्ट फॉर्म में हम कहते हैं पेप्सू। इसलिए नीरज तंवर अपने नाम के पीछे Neeraj papsu भी लगाते थे। इसके बाद दोस्तों हम बात करते हैं नीरज तंवर की मौत के बारे में। तो दोस्तों, नीरज तंवर की जो मौत हुई थी वो हुई थी कि उन्होंने जहर खा लिया था। लेकिन दोस्तों, आपने बहुत सी वीडियो देखी होगी जिसमें ये बताया गया है कि नीरज तंवर का एक दोस्त था जिसका नाम था प्रदीप, वो उसको भूत बनकर दिखता था और इस वजह से नीरज तंवर डिप्रेशन में चला गया और उन्होंने जहर खा लिया। तो दोस्तों, मैं आपको बता दूं ये बिल्कुल भी सच नहीं है। और दोस्तों, बहुत से लोग ये बोलते हैं कि नीरज तंवर का एक होटल था जिसमें उनको घाटा हो गया था तो इस वजह से उन्होंने जहर खा लिया। लेकिन दोस्तों, मैं आपको बता दूं नीरज तंवर के पास पैसों की कोई कमी नहीं थी, तो ऐसा तो हो ही नहीं सकता। इसके बाद दोस्तों हम बात करते हैं कि आखिर नीरज तंवर ने जहर क्यों खाया था। तो दोस्तों, आपको पता है कि आज नीरज तंवर की मौत को करीब करीब दो महीने होने वाले हैं, लेकिन अभी तक किसी को ये नहीं पता है कि नीरज तंवर ने जहर क्यों खाया था। दोस्तों, मुझे लगता है कि ये जो राज है ये एक राज बनकर रह गया है नीरज तंवर की मौत के पीछे। अगर दोस्तों हम नीरज तंवर के बारे में और बात करें तो दोस्तों बताया ये जाता है कि नीरज तंवर काफ़ी अच्छे दिल के इंसान थे, वो हमेशा गरीब लोगों की मदद करते थे। अगर दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को subscribe कर लीजिए ऐसी ही वीडियो और देखने के लिए। धन्यवाद दोस्तों।